हेलो मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हो आप सब। आज फिर से एक नई recipe के साथ आपका स्वागत करती हूँ। बहुत ही एक टेस्टी और मज़ेदार recipe लेकर आई हूँ। सिर्फ दो चीज़ों से बनके तैयार हो जाते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाना बिल्कुल आसान है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो recipe बनाने के लिए हमने एक बाउल में लेनी है एक कप आटा। मैंने गेहूँ का आटे का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो मैदे से भी बना सकते हैं, पर आटा जो है वो थोड़ा सा हेल्दी ऑप्शन है, इसीलिए हम जो है आटा ले रहे हैं। और उसमें हमने डालनी है एक चम्मच सूजी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, अगर नहीं है तो आप मत डालिए, या फिर आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। अब एक बड़े चम्मच ऑयल हमने डाल दी है। साथ में डाला है आधे छोटे चम्मच अजवाइन। अजवाइन को ना हाथों से हल्का सा मचल के डालनी है। साथ में डालनी है स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी कलौंजी। अब ना सारी चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से हाथों से पहले मिक्स कर लेनी है। ये नाश्ता बहुत जल्दी बन जाते हैं और ये ना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और बहुत ज़्यादा Crispy बनते हैं। तो ये देखिए हमने एकदम अच्छे से ना हाथों से इसे मिक्स कर लिया है। और अब ना हम इसमें पानी डालते हुए इसका एक थोड़ा सा जो है मीडियम वाला डो तैयार करेंगे। जिस तरीके के हम लोग रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना, वैसे ही हमको इसकी डो बना के तैयार करनी है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो आपको नहीं बनानी है, तो ध्यान रखिए कि आपको ना पहले कम कम पानी डाल के ही इसे रेडी करनी है। और ये देखिए हमने दो तीन बार थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको इस तरीके से जो है तैयार कर लिया है। आटे को हमें ज़्यादा गूँथने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे हमें अच्छे से समेट लेना है। और फिर एक उबला हुआ आलू लेके हमें इसे ना घिसते हुए इसमें डाल देनी है। इसीलिए हम इसे घिस के डाल रहे हैं ताकि कोई भी बड़ा टुकड़ा जो है आलू का वो इसमें ना जाए। तो आप चाहे तो इसे पोटैटो मैशर से बढ़िया से मैश करके भी डाल सकते हैं। आलू की डालने से ना नाश्ते का स्वाद भी बढ़ जाते हैं, साथ में नाश्ता हमारा बहुत ज़्यादा Crispy भी बनते हैं। तो इसीलिए अगर आप आलू पसंद करते हैं तो ज़रूर डालें, और अगर आप आलू नहीं खाते हैं तो बिना आलू के भी आप इस नाश्ते को तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए एक आलू हमने इसमें डाल दिया है और अब ना हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि आटा जो है वो ज़्यादा सॉफ्ट आपको नहीं लगानी है, क्योंकि आलू डालने के बाद ये ना हल्का सा सॉफ्ट और हो जाएँगे, इसीलिए थोड़ा सा हार्ड ही आटा आपको पहले लगा लेनी है। आप चाहे तो ये जो आलू है उसे आप पहले भी जो है मिक्स करके तैयार कर सकते हैं और बाद में पानी ऐड कर सकते हैं। जैसे आपको सुविधा हो वैसे आप इसे कर सकते हैं।
तो ये देखिए, हमने आटे और आलू दोनों को बहुत अच्छे से गूंथ लिया है और ये इस तरीके से हमारा आटा बनके तैयार हो जाता है। यह अभी थोड़ा सा सॉफ्ट है, पर इसे हम थोड़ी देर रख देंगे तो ये ना एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। क्योंकि आटे में हमने एक चम्मच सूजी डाल रखे हैं, जिसकी वजह से ये जो डो है वो थोड़ा सा टाइट हो जाएँगे, क्योंकि सूजी फूलेगा तो ये ना जो एक्स्ट्रा पानी है वो सोख कर लेगा। तो 10 मिनट रेस्ट पे रख देते हैं और 10 मिनट बाद हम देखेंगे। तब तक ना हम बाकी के काम कर लेते हैं। एक बाउल में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। तो मैं ना रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं। एक चम्मच डालेंगे गेहूँ का आटा, आप मैदा भी ले सकते हैं। साथ में आधे छोटे चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, एक चम्मच डालेंगे सफ़ेद तिल, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधे छोटे चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और एक बड़ा चम्मच डालेंगे कटा हुआ साग। आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह पे करी पत्ता, धनिया पत्ता कुछ भी डाल सकते हैं। जो भी आपके पास हो आप उसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये साग रखा हुआ था तो मैंने इसी को ही इसमें डाल दिया है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेनी है और अब हम इसे रख देंगे साइड में और फिर देख लेते हैं दस मिनट हो चुका है तो हमारा जो डो है वो कैसे है एक बार देख लेते हैं। तो ये देखिए डो हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है। कुछ सेकंड्स और अच्छे से इस तरीके से दबाते हुए मिक्स कर लेंगे और अब ना हमें इसकी लोइयाँ तैयार करनी है। तो लोइयों का जो साइज़ है ना वो आप अपने पसंद अनुसार छोटा बड़ा रख सकते हैं। नाश्ते का जो साइज़ है उस हिसाब से आपको लोइयाँ रखनी है। मैं जो है इसको पूरी से थोड़े बड़े साइज़ में बना रही हूँ और जब आप नाश्ते को देखेंगे तो उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकेंगे कि आपको कितना बड़ा लोइया रखनी है। तो ये देखिए इस तरीके से पहले हम इसे गोल गोल करते हुए तैयार कर लेंगे। इससे क्या है कि नाश्ता बनाने में आसानी रहता है और फटाफट से जो है हमारा नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। तो सारे लोइयों को हमने अच्छे से गोल कर लिया है। तो अब हमें इसे बेलना है। तो हम हल्का सा आटा या मैदा छिड़कते हुए इसे रोटी के आकार में बेल लेंगे। इसकी जो रोटी है वो आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करनी है और ना ही मोटा रखनी है, मतलब मीडियम रखनी है। ऐसा रखनी है कि आपको उठाते वक्त इसे कोई दिक्कत ना हो। इस तरीके से अगर आप बहुत ज़्यादा पतला करेंगे ना तो उठाने में जो है आपको दिक्कत होगी। इसीलिए जिस तरीके का हम लोग घर के लिए रोटी बनाते हैं ना वैसे ही आपको इसकी रोटी तैयार करनी है। और ज़रूरी नहीं कि रोटी आपका एकदम गोली बने, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा भी होगा तो भी कोई बात नहीं है। तो ये देखिए, एक रोटी हमने बना के तैयार कर लिया है। तो अब जो हमने मसाला तैयार करके रखा था, उसे हमें इसके ऊपर अच्छे से लगा लेनी है। आप चाहे तो इसे हाथों से भी लगा सकते हैं या फिर आप जो है चम्मच से भी इसे लगा सकते हैं। इसमें मिर्च है तो आप ना चम्मच से भी बहुत आसानी से इसे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। मैं ना हाथों से ही लगा रही हूँ, फटाफट से हो रहा है ये देखिए। और ये जो है हमने इसे बढ़िया से लगा लिया है। अब हमें इसे बढ़िया से इस तरीके से रोल करना है। देखिए एक बार इस तरीके से करेंगे ना तो बहुत अच्छे से ये स्टिक हो जाएंगे। अब एक चाकू लेके हमें इसे बीचों बीच कट लगानी है इस तरीके से। देखिए ये नाश्ता बहुत ही मज़ा आता है जब आप इसे बनाते हो, क्योंकि ये ना खाने में भी बढ़िया है और बनाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार होते हैं। तो एक बार प्लीज़ इस नाश्ते को घर पर ज़रूर बनाएं। तो इस तरीके से हमने दोनों जो है साइड को रखा और इसे इस तरीके से राउंड घुमाया है और जो एंड वाला पार्ट है ना उसे नीचे की तरफ डाल दिया है। हल्के से हाथों से इसे प्रेस किया है ताकि ये हल्का पतला हो जाए। ये देखिए, इसे बेलने की ज़रूरत नहीं है, हाथों से प्रेस करेंगे तो बहुत आसानी से ये एकदम बन के तैयार हो जाएगा। तो इसी तरीके से ना हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेनी है। तो एक और मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। तो एकदम जल्दी जल्दी में ये नाश्ता बन के तैयार हो जाते हैं और देखने में भी इतना सुंदर लगता है ये नाश्ता। घर में कभी कोई गेस्ट आने वाला हो तो इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाइए। आपको ना ये नाश्ता खिला के और बना के दोनों में ही मज़ा आएगा। फ्रेंड्स, अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो आपको ना थोड़ा बहुत तो पसंद आया ही होगा। सो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा। आपकी एक लाइक से ना मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलते हैं, तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। और मेरी चैनल पे ना इस तरह के काफ़ी सारे रेसिपीज़ है, उन्हें भी एक बार ज़रूर देखिएगा। पर इसके लिए आपको ना मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करनी होगी। सो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये देखिए, हमने एक और रोटी बनाया और उसमें भी अच्छे से हमने मसाला लगा लिया है। अब इसको ना रोल करके हम इस तरीके से कट लगाएंगे। बहुत ही आसानी से आपका नाश्ता जो है बन के तैयार होगा। और इसे ना इस तरीके से खोल लेंगे। देखिए दोनों मसाला वाला साइड जो है उसे हम ऊपर की तरफ कर लेंगे। और अब ना हल्के हाथों से आपको इसे रोल करनी है। बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होते हैं। आप पहली बार बनाएंगे तो भी आपका ये नाश्ता एकदम परफेक्ट बनेगा। तो रोल करते जाना है और जो इसका एंड पार्ट है उसे ना आपको अंदर की तरफ इस तरीके से स्टिक कर देनी है और ये आपका नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। हल्का सा हाथों से दबाएंगे तो ये थोड़ी सी और फ्लैट हो जाएंगे और नाश्ता इस तरीके से बनके तैयार हो जाता है। तो है ना एकदम आसान और मज़ेदार नाश्ता।
ये देखिए, हमने सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। आप इसे इस तरीके से तैयार करके भी रख सकते हैं और जब भी आपको खाना हो आप गर्मा गर्म इसे फ्राई कर सकते हैं। बस आपको इसे एक दूसरे के ऊपर नहीं रखनी है, इससे ना ये चिपक सकते हैं। तो मैं ना इसे अभी बना के तैयार करूँगी। तो इसके लिए हमने ऑयल जो है पहले ही गर्म होने रख दिया था। कम आंच पे हमें नाश्ते को अलट पलट करते हुए बढ़िया सा कलर आने तक फ्राई करनी है और आपको इसे हर एक मिनट के बाद जो है अलट पलट करना है। जितना आप इसे पलटेंगे उतना बढ़िया Crispy हमारा ये नाश्ता बनेगा। तो ये देखिए, हमने नाश्ते को डाल दिया है। अब हम इसे पलट लेंगे और ऐसे ही और दो तीन बार हम इसे पलटेंगे और उसके बाद जो है नाश्ता हमारा तैयार हो जाएंगे। बहुत ही सुंदर इसका कलर आते हैं और साथ में इसकी जो परत है ना वो इतना बढ़िया से खुल के आते हैं। नाश्ता जो है देखने में भी बहुत प्यारे लगते हैं। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, इस नाश्ते को घर पर एक बार ज़रूर बनाएं, क्योंकि इसे जब आप एक बार बना लेंगे तो आपकी ना घर की हर एक मेंबर आपकी तारीफ़ करेंगे। ये नाश्ता खाने में जितना बढ़िया है और दिखने में भी उतना ही सुंदर लगता है। तो ये देखिए, हमने जो है अलट पलट करते हुए बहुत अच्छे से नाश्ते को फ्राई कर लिया है। बहुत सुंदर प्यारा सा कलर इसमें आया हुआ है और अब ना हम इसे निकाल लेंगे। गर्मा गर्म इस नाश्ते को आप सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। चाय के साथ भी बहुत बढ़िया लगते हैं। बच्चों के लिए कोई पार्टी अगर आप रख रहे हैं तो उसमें इस नाश्ते को ज़रूर शामिल करें। बच्चों को ये नाश्ता बहुत पसंद आते हैं। तो देखिए, नाश्ता हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं।
अगर आपको समोसा, कचौड़ी या पकौड़ी इस तरह का चीज़ें पसंद है तो आपको ये नाश्ता डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि ये नाश्ता जो है वो हेल्दी है। इसमें हमने मैदे का इस्तेमाल नहीं किया है, जो कि हेल्थ के लिए बहुत ही ख़राब है। और आटे से बनाया है तो आप ना एक की जगह दो भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहे हैं नाश्ता। और इस नाश्ते को प्लीज़ एक बार घर पर ज़रूर बनाएं, आपसे रिक्वेस्ट है। और हमें ना कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि आपका नाश्ता कैसा बना।
तो इसी के साथ ही आज विदा लेते हैं। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.